नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल Edutuber Dev पर। तो दोस्तों RAS भर्ती 2018 को लेकर फाइनल रिजल्ट जो है, या यूँ कहें कि हाई कोर्ट की खंडपीठ ने दोस्तों अपना फैसला सुना दिया। हालांकि फैसला तो कुछ दिन पहले ही आ गया था, लेकिन इसको थोड़ा सुरक्षित रखा गया था ताकि कोई बड़ा विवाद खड़ा ना हो। अब जैसे ही मामला थोड़ा सा ठंडे बस्ते में गया तो ये आपके सामने है। तो RAS भर्ती का अब पुनः परिणाम जारी नहीं होगा। दोस्तों हाईकोर्ट की खंडपीठ ने राजस्थान लोक सेवा आयोग को राहत देते हुए RAS भर्ती 2018 प्रक्रिया जारी रखने का रास्ता साफ कर दिया है। यानी कि अब दो गुना अभ्यर्थी जो कैटेगरी वाइज बुलाए जाने थे वो अब नहीं बुलाए जाएंगे। कोर्ट ने इस मामले में एकल पीठ का आदेश रद्द कर दिया है, जिससे आयोग को मुख्य परीक्षा का परिणाम फिर से जारी नहीं करना होगा। न्यायाधीश सबीना और न्यायाधीश मनोज कुमार व्यास की खंडपीठ ने राज्य सरकार और RPSC की ओर से दायर अपील मंजूर करते हुए यह आदेश दिया है। खंडपीठ ने कहा कि RPSC मुख्य परीक्षा का पूर्व में निकाले गए वर्गवार परिणाम के आधार पर ही भर्ती प्रक्रिया पूरी करे। तो जो पहले लिस्ट निकली थी उसमें जिन जिन अभ्यर्थियों का जो है एक तरीके साक्षात्कार के लिए बुलाया जाना तय हुआ था, अब वही सारे वापस से प्रक्रिया सेम वहीं से कंटिन्यू होगी। अपील में कहा गया था कि भर्ती का परिणाम नियमानुसार ही जारी किया गया है, जो कि सही है। तो इससे अभ्यर्थियों को एक सीधा सीधा झटका लगता आप देख सकते हैं। एकल पीठ के आदेश की पालना करते हुए पदों के मुकाबले दोगुना अभ्यर्थियों को बुलाया गया, तो साक्षात्कार के लिए तकरीबन 700 उम्मीदवार और बुलाने पड़ेंगे। इससे साक्षात्कार की गुणवत्ता जो है वो प्रभावित होगी, क्वालिटी जो है वो थोड़ी सी ख़राब हो जाएगी, ऐसा कहना है। ऐसे में एकल पीठ के आदेश को रद्द करके साक्षात्कार की अनुमति दी जाए। इसका विरोध करते हुए मूल याचिकाकर्ता अभ्यर्थियों की ओर से कहा गया था कि RAS भर्ती नियम के तहत RPSC को सिर्फ न्यूनतम अंक तय करने का ही अधिकार है, जो कि सभी वर्गों के लिए समान होने चाहिए। आयोग ने वर्गवार अलग अलग कट ऑफ जारी करके साक्षात्कार में पदों के मुकाबले केवल डेढ़ गुना अभ्यर्थी बुलाए हैं, category wise all over double, जबकि साक्षात्कार के लिए कम से कम दो गुना अभ्यर्थी बुलाने चाहिए थे। इसके अलावा आयोग ने मुख्य परीक्षा का परिणाम संशोधित नियमों के तहत जारी किया है, जो साल 2018 की भर्ती में लागू ही नहीं हो सकते थे। ऐसे में एकल पीठ का साक्षात्कार के लिए दोगुना अभ्यर्थी बुलाने का आदेश सही है, ऐसा जो है अभ्यर्थियों का कहना था। अभी दोस्तों क्या है फाइनल जो है नतीजा वो यही है कि ऐसे करके 17 दिसंबर को जो है वो परिणाम रद्द किया गया था। हाईकोर्ट की एकल पीठ ने कविता गोदारा और अन्य की याचिका पर 17 दिसंबर 2020 को RAS भर्ती की मेन जो मेंस एग्जाम है उसका परिणाम रद्द किया था। यह भी आदेश दिया था कि साक्षात्कार में पदों के मुकाबले कम से कम दोगुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाए और वो कैटेगरी वाइज बुलाया जाए, ऑल ओवर तो डबल अभी भी है, और एक सामान्य कट ऑफ जारी की जाए। इससे आदेश को राज्य सरकार और अन्य की ओर से खंडपीठ में चुनौती दी गई थी RPSC वगैरह द्वारा। और इसमें अब दोस्तों हाई कोर्ट खंडपीठ के फैसले की अनुपालना में RAS 2018 के साक्षात्कार कराए जाएंगे। साक्षात्कार कार्यक्रम जो है वो जल्द ही जारी किया जाएगा, ऐसा कहना है डॉक्टर भूपेंद्र यादव का, जो कि अध्यक्ष है RPSC के। दोस्तों अब जो ऐसे अभ्यर्थी जो थे, जैसे अभी जो नाम भी आया कविता गोदारा वगैरह, तो दोस्तों उन सारे अभ्यर्थियों का जो कहना था वो यही था कि कैटेगरी वाइज डबल बुलाओ। तो अब वो सारी बातें बहुत पीछे रह गई। अब जो एक आधे दो चार नंबरों से भी, मतलब इससे भी कम, बहुत मतलब एक परसेंट से भी कम अंकों से जो रह रहे थे वो ही अभ्यर्थी थे जो ये मांग कर रहे थे कि अगर कैटेगरी वाइज डबल बुलाए जाएँ तो हमारा भी चांस है। तो अब उनका कोई चांस नहीं है, तो अब उनको क्या करना चाहिए, उनको अगली आरएस जो परीक्षा की वही तैयारी जो है उनको करनी चाहिए कंटिन्यू, क्योंकि अब जैसे ये भर्ती प्रक्रिया पूरी होगी अगले दो चार महीनों में नई आरएस जो है ras 2011 अपकमिंग जो है भर्ती वो आने की संभावना। और मैंने आपको काफ़ी सारे खाली पदों पर भी सूचना दी थी कि अलग अलग जगह जो है काफ़ी सारे खाली पद हैं, जैसे तहसीलदार, उप तहसीलदार के मैंने आपको बताए, और भी अलग अलग विभागों में भी है, तो वहाँ आरएस अधिकारी ही लगते हैं। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि पद बहुत सारे हैं, नई भर्ती आएगी और आप इतने क्लोज आए हो, अगर एक या दो या आधे परसेंट से रहे हो तो डेफिनेटली अगली भर्ती में आपका बहुत अच्छा चांस है। बस मेहनत करते रहना और ख़ुद पे विश्वास रखे रहना आपको। बाकी तो मैं बस यही कहना चाहूँगा उनसे। और मैं धन्यवाद अर्पित करता हूँ अपने ही जो परिवार है, ये यूट्यूब चैनल जो है आपका एजुकेशन चैनल एक परिवार की तरह है, और इसकी जो एक सदस्य हैं जिनका मैं अभी नाम तो मुझे याद है लेकिन नाम नहीं यहाँ बता पाऊँगा, तो उनको बहुत बहुत धन्यवाद अर्पित करता हूँ। तो उन्होंने ये जानकारी मुझे बहुत पहले उपलब्ध करा दी थी, तो उनको बहुत बहुत धन्यवाद। वो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, तो वहाँ भी मैं उनका धन्यवाद अर्पित करूँगा, आभार ज्ञापित करूँगा। और दोस्तों जो भी अपडेट वगैरह आगे नई भर्ती की आएगी तो मैं ज़रूर आपको अवेलेबल करवाता रहूँगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।